Determined Mathematics classes. Join for learning in your way.
Hello दोस्तों, welcome to my channel and नमस्कार। आज शनिवार है, शनिवार को मैं इतिहास से रिलेटेड एमसीक्यू लेकर उपस्थित होता हूं। तो फिलहाल हम 1917 से 1947 के बीच आधुनिक भारत के इम्पोर्टेंट जीके लेकर आ रहे थे। तो आज दूसरा दिन है आधुनिक भारत 1917 से 47 का, यानी दूसरा शनिवार है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो ये माउंटबेटन योजना, क्रिप्स योजना, चेम्सफोर्ड योजना या बेवल योजना। तो माउंटबेटन योजना के तहत हुआ था। महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? 30 जनवरी 1947, 30 जनवरी 1948, 30 जनवरी 1946 या 30 जनवरी 1949? तो महात्मा गांधी की हत्या 30 जनवरी 1948 को हुआ था। कौन सा भारतीय स्वतंत्र कौन सा भारतीय स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल बना? Rajendra Prasad, Sardar Patel, C Rajagopalachari, B R Ambedkar. तो आंसर होगा सी राजगोपालचारी। कायदे आजम किसे कहा जाता है? मोहम्मद अली जिन्ना को, भगत सिंह को, महात्मा गांधी को या जवाहरलाल नेहरू को? तो कायदे आजम के नाम से मोहम्मद अली जिन्ना को जाना जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है राज्यों के पुनर्गठन के लिए, लौह पुरुष के रूप में, देशबंधु के रूप में। तो ऑप्शन ये राज्यों के पुनर्गठन के लिए और लौह पुरुष के रूप में ये दोनों के लिए जाना जाता है। आंसर हो जाएगा एक नंबर। गांधी जी किस गोल गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? प्रथम गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, तृतीय गोल गोलमेज सम्मेलन, इनमें से कोई नहीं। तो गांधी जी द्वितीय गोलमेज गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए गए थे। असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? लॉर्ड वाला Lord Hastings, Lord Canning, Lord Dalhousie या लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो असहयोग आंदोलन जिस वक्त शुरू हुआ था उस वक्त लॉर्ड चेम्सफोर्ड चेम्सफोर्ड जो थे वायसराय थे। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक थे जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, चित्तरंजन दास या मोतीलाल नेहरू। तो आंसर होगा चित्तरंजन दास। जनरल माइक ओडायर की हत्या किसने की थी? भगत सिंह, नाथूराम गोडसे, उधम सिंह या चंद्रशेखर आजाद। तो आंसर होगा उधम सिंह। साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष हुआ था? साइमन कमीशन का भारत आगमन किस वर्ष हुआ था? तो 1930 में, 1928 में, 1925 में या 1919 में? तो आंसर होगा 1928 में।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी का अस्तित्व किस वर्ष में आया? 1912 में, 1915 में, 1918 में या 1925 में? तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी जो है अस्तित्व में आया वो 1925 में। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे मदन मोहन मालवीय, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय या गोपाल कृष्ण गोखले। तो महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे गोपाल कृष्ण गोखले। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा के रचनाकार हैं रविन्द्रनाथ टैगोर, इकबाल, रहमत अली, भगत सिंह। तो आंसर होगा इकबाल। दीनबंधु के नाम से कौन विख्यात था? G S Kharpade, Acharya Narendra Dev, Chittaranjan Das, C F Andrews. तो दीनबंधु सी एफ एंड्रूज को कहा जाता है। माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के रचनाकार हैं महात्मा गांधी, मौलाना आज़ाद, जवाहरलाल नेहरू या जयप्रकाश नारायण। तो my experiment my experiment with truth के रचनाकार तो सब जानते हैं, ये आंसर होगा महात्मा गांधी। क्रमानुसार व्यवस्थित करिए। साइमन कमीशन का भारत आगमन, असहयोग आंदोलन, पूना पैक्ट और गांधी इरविन पैक्ट ये समझौता। तो सबसे प्रथम कौन हुआ? असहयोग आंदोलन जो 1920, साइमन कमीशन भारत आया 1928, पूना पैक्ट और गांधी इरविन समझौता। तो गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ, पूना पैक्ट 1932 में हुआ। तो ये ऑप्शन आप देखिए तो ये मिल रहा है किसमें? ऑप्शन 4 में। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया था? 248 किलोमीटर, 385 किलोमीटर, दो सौ चौरासी किलोमीटर या 348 किलोमीटर। तो दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का नमक कानून का विरोध किया था? ये 385 किलोमीटर। गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? गांधी जी ने किस कानून को काला कानून कहा था? रॉलेट एक्ट को, मॉन्टेग्यू घोषणा को, हंटर आयोग को या क्यूनल अवार्ड को? तो आंसर होगा रॉलेट एक्ट को। चंपारण सत्याग्रह के दौरान महात्मा गांधी के साथ कौन शामिल थे? वल्लभ भाई पटेल व विनोबा भावे पहला ऑप्शन, जवाहरलाल नेहरू व राजेंद्र प्रसाद दूसरा, राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायण सिंह तीसरा ऑप्शन, महादेव देसाई व मनीबेन पटेल। तो आंसर होगा राजेंद्र प्रसाद व अनुग्रह नारायण सिंह गांधी जी के साथ चंपारण आंदोलन शामिल थे। नेक्स्ट है, कौन आज़ाद हिंद फौज I N A से संबंधित नहीं है? गुरुदयाल सिंह ढिल्लो, शाहनवाज खां, जनरल मोहन सिंह या आर सी दत्त। तो आर सी दत्त जो हैं आज़ाद हिंद फौज से संबंधित नहीं है।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई? 1919 में, 1920 में, 1922 में या 1923 में? तो आंसर होगा 1923 में। कांग्रेस का प्रथम विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था, इसमें दूसरा विभाजन कब हुआ था? कांग्रेस का प्रथम विभाजन 1907 के सूरत अधिवेशन में हुआ था, इसमें दूसरा विभाजन कब हुआ था? कोलकाता 1917, मुंबई 1918, दिल्ली 1918 या नागपुर 1920? तो ये दूसरा विभाजन मुंबई 1918 में हुआ था, जब अधिवेशन कांग्रेस का हुआ था तब। किसे लोकप्रिय नाम लाल कुर्ती या लाल कमीज के रूप में जाना जाता है? कांग्रेस के समाजवादियों को, आज़ाद हिंद फौज के सदस्यों को, खुदाई खिदमतगारों को, रानी गैडीनलियू द्वारा नियुक्त लोगों को। तो आंसर होगा खुदाई खिदमतगारों को। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के विभाजन पर सहमत हो गई, इसका मुख्य कारण क्या था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के विभाजन पर सहमत हो गई, इसका मुख्य कारण क्या था? ऑप्शन पहला, द्विराष्ट्र सिद्धांत तब उनके लिए स्वीकार्य था। दूसरा ऑप्शन, ये ब्रिटिश सरकार द्वारा थोपा गया था तथा इस मामले में कांग्रेस विवश थी। तीसरा ऑप्शन, कांग्रेस बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक दंगों को टालना चाहती थी। चौथा है, ऐसा नहीं करने पर भारत स्वतंत्रता प्राप्त करने के अवसर से वंचित रह जाता। तो कांग्रेस बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक दंगों को टालना चाहती थी, इसीलिए ऐसा की। वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस में पंजाब में हुए क्रूर अत्याचारों के विरोध स्वरूप ब्रिटिश सरकार से प्राप्त सर की उपाधि किसने लौटा दी थी? वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो किन्होंने अपना सर की उपाधि जो अंग्रेजों द्वारा दिया गया था ब्रिटिश सरकार द्वारा लौटा दी? तो ऑप्शन देखते हैं, तेज बहादुर सप्रू, आशुतोष मुखर्जी, रविन्द्रनाथ टैगोर या सैयद अहमद खां। तो आंसर होगा रविन्द्रनाथ टैगोर ने लौटा दी थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय महात्मा गांधी थे कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य, कांग्रेस के सदस्य नहीं थे, कांग्रेस के अध्यक्ष थे, कांग्रेस के महासचिव थे, तो वो किसी पद पे नहीं थे, कांग्रेस के सदस्य भी नहीं थे। जलियांवाला बाग के नरसंहार के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Canning, Lord Ripon, Lord Curzon या लॉर्ड चेम्सफोर्ड? जलियांवाला बाग के नरसंहार के समय भारत का वायसराय कौन था? Lord Chelmsford. नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई? A passage to India, my experiment with truth, India wins freedom, discovery of India. तो कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई? तो ये discovery of India. Nehru report का अंतिम रूप से अगस्त 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में स्वीकार किया गया था। इस सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? मोतीलाल नेहरू, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू या डॉक्टर अंसारी ने? सर होगा डॉक्टर अंसारी ने।
उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में चित्तरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कहाँ स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? पटना में, इलाहाबाद, लखनऊ या इनमें से कोई नहीं। तो उन्नीस सौ तेईस में चित्तरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने कहाँ स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? तो ये आंसर हो जाएगा इलाहाबाद में। ठीक है दोस्तों, 1917 से उन्नीस सौ सैंतालीस का आज शनिवार का दूसरा सेट पूरा हुआ। अब अगले दिन, अगले शनिवार को मिलते हैं history के साथ। 1917 से उन्नीस सौ सैंतालीस अभी और चलेगा। आज फिलहाल तीस क्वेश्चन आगे भी। ठीक है, आप हमारे वीडियो को देखते रहिए, लाइक करते रहिए। ज़्यादा यदि बेस्ट रिस्पॉन्स मिलता है तो मैं और भी सब्जेक्ट का जो एमसीक्यू तो ला रहा हूँ साथ ही साथ। ठीक है, वाइट बोर्ड या उस पर हम डिटेल से थ्योरी पढ़ाएंगे, साइंस, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इधर सोशल साइंस भी देखेंगे। तो फिलहाल अभी इतना ही, अभी धीरे धीरे चलते हैं, शुरुआत थोड़ा धीरे धीरे होना चाहिए, वही बेहतर है। ठीक है।